विजे हैं जबलपूर से हमारे साथ स्वागत है आपका है अलो हां जी बताइए है जी नहीं मेरे थोड़ा प्रावन रहती रही है हम प्रेट में मतलब कितम सुझे ना जाना है इसने बहुत एफिक्स मतलब जिसे गलें कुछ ऐसे फासा ही रहता हूं में इसनी दवान ये पा अराम है नहीं मिलता है ठीक है बिटा उमर बताईए आपनी उमर मेरी फर्टी पाई जी बहुत जल्दी होने लगा आपको और बहुत जल्दी आप इसका इलाज भी कर ले नहीं तो पिर दूसरे रोक शुरू हो जाते हैं देखें साफ आमला धनिया तीन चीजें दो दो सो ग्राम लें और इसमें कलोंजी का नमक आता एक जिसे कलोंजी का रसाइन भी कहते हैं कलोंजी का एस्टेक भी कहते हैं इंग्लिश में सो ग्राम इसमें मिला कर आप पाडर घर में बनाएं सारे चीजों का बाहर से पिसा पिसा ना लाएं तो आपके लिए बेतर है और एक च होना मुम्किन है नेक्स्ट कॉलर हैं अम्बाला से नवनीत हमारे साथ स्वागत है आपका इस नमस्कार जी अधाव है तर्म मैंने ये अपने लिए पूखना था मेरे ना बहुत सुपेद हो रहे हैं हां जी और मेरी है अचाइट साल जी चाहिए नजला वगेरा तो नहीं रह है जिए नहीं टबसे हो रहे हैं यह अब बहुत ज़्यादा हो गया है और एक मेरा सइकिन स्वाल यह यहे है कि जो मेरी नन्ग है उसके बारे में पूछना है मैंने उसके ना लीवर बताया हुआ है कि उससे सोजव सानी जी लियुल मिर पे लिए बढ़ गया है हां जी यही और एक यह दाया हुए है कि उसके मुटापब बहुत ज्यादा है उसकी एज है साथी सेवन कितनी अच्छी भावी कि नननंद के लिए भी सवाल पूछ रही है और ये रिष्टे बड़े अच्छे होते हैं तो पहले आपके लिए बताओं या आपकी नननंद के लिए अच्छा देखिए आपके लिए बतायता हूं क्योंकि आपने फोन किया है कि आप एक नस्खा बना ले और बहुत आसान है एक नारियल पानी रोज खराईदा करें और उस पानी में आदा गिराम गौन मौरिंगा ड अईसा होना मुमकिन है ये महीना दो महीना लगाता आगर आप करेंगे तो आपको फायदा मूमकिन है नननन्द का देखिए एक तो लिवर और जो मूटी होते जा रहे है एक थाइराइड ये दो परिशानी है इन दोनों परिशानी हो के लिए आप लिख लीजे क्योंकि ग्राम धनिया, तीन सो ग्राम धनिया, और सो ग्राम आवला, सो ग्राम में थी, सो ग्राम गॉन्द मॉरिंगा, जो गॉन्द आप यूज़ कर रहे हैं, वो यूने कर रही है, और इसका पाउडर बना लें घर में, कोई भी चीज, पिसी पिसाई ना लाएं, तो आपके लिए बहुत अच्छा है, फिर इसका दो तीन गिराम, चार गिराम सुबा, ऐसे इतना ही शाम को, आप उन्हें खाने दीजे, और थाइराइट की गोली भी खाते रहें, हर महीने आपके डॉक्टर, आपकी रिपोर्ट देखकर, आपकी थाइराइट की गोली की प्रोटेंसी कम कर करते करते हैं, उसे छुड़ा देंगे, और कुछ दिन बात ये भी ठीक छुड़ा देंगे, तो उनका लीवर और ठीक होना मुम्किन है, नेक्स्ट पॉलर है, बीकित रिपाथी, रीवा से हमारे साथ, स्वागत है आपका, हाँ मेडम नमस्ते, जी नमस्कार, आदा बताई जी आदा, बताई। सब्सक्राइब तरफ चान चानि मर्याकी अ क्यों आहि One सपोर्टिंग द्वाब और यह रहा हिए जो आपने पहले ही होता जाता है उसके तो मज़े ही आ जाते हैं मरीजों में दो परसेंट लोगों का थोड़ा दर्द बढ़ता है फिर कम होता है तो उनको जादा मेहनत मत करने दीजे और कम असकम तीन-चार महीन ये दवा खिलाएं अगर अगले महीन में पूरा फायदा हो जाए फिर दो महीन और खिलाएं ताकि ये दुबारा से वापस न लोट सके नेक्स्ट कॉलर है श्रीपोखन राना जी जारखंड से हमारे साथ स्वागत है आपका अलो जी बताइए कमर में दर्द कर रहा हैं ये यार और भ्र्रम कानका ग्र्रेट जी इकanor मनें दर्द था कमर कमर में दर्द कर ग्र्ड ग्र्ड ठीक के सब बात बहुत इसिए हमसटो अपर और ने कर दोते एक मरदर्द के लिए दुनिया में एक ऐसा गौन भी है जो गौन सिया कहलता है काला गौन यह वाहिद भी काम करता है अकिला भी काम करता है और दूसरी चीजों के साथ भी काम करता है लेकिन यह वो रो मैटेरियल है यह वो कच्छी दवा है जिसको काला गौन या गौन सिया कहते इसको हासिल के लिए सो दो सो गिराम और आदा आदा गिराम सुबाश आम खाने से आपकी ये तकलीफ ठीक होना मुम्किन है तो बिलकुल आपकी तकलीफ जरूर दूर हो जाएगे, यह नुसकी जरूर अपना लीजिगा, आज से ही अपना निश्रू कर दीजिगा, फिर एक दो दिन, जाद से जाद से जाद से आट दिन, फिर देखेगा आपको कितना रिलीफ मिल जाता है, नेक्स कॉलर से बात कर लेत हैं इसी के साथ, नमस्कार दीपक जी, नमस्कार जी, हकीम जी से बात हो सकती है, आजी आपको सुन रहे हैं, जी दीपक जी याद आप, याद आप, सर अच्छली में को पापा के बार में पूछना था, वो डाइबटीस पेशेंट है, और उनको टाइफाइड हो गया पिछ देखिए, कैस्टाल आइल आता है, जो मेडिकल स्टोर्स पर मिलता है, कैस्टाल आइल, या इसे अरंडी का तेल भी कहते हैं, वो दवाएं जो आप दे रहे हैं, वो दीजे डॉक्टरों की, पूरा साथ दिन या पंदरा दिन इलाज इसका होता है, और ये एक चमच कैस्ट आइल, उन्हें रोजाना ज़रूर पिलाया करिए, ताकि उनकी आतों की गंदगी और खुश्की खतम हो सके, और बैतरीन इलाज आप कर रहे हैं, जो भी टाइफाइट का कर रहे हैं, और ये आतों के इन्फेक्शन का को कहते हैं, टाइफाइट, और इनका खुब ख्याल ल इस कारेक्रों में कॉल किया है, नुसके आपको हकीम साहब ने यहाँ पर बता दिये हैं, बस आपको वो जल से जल करवाने हैं अपने पिताजी को, और एक एक नुसका आपको घर बैठे बैठे ही बनाना है दर्श को, देखे कोई भी पिसी पिसाय चीज बाहर से मत लेके आ उसके जान लिये हैं कि वो घर बैठे बैठे खुद भी सेवन करते हैं, खुद भी सेहत मन्द रहते हैं और दूसरों को भी बताते हैं, तो आप किस बात की देरी कर रही हैं, अगर आप आप डॉक्टर्स के चक्कर नहीं लगाना चाहते हैं, कोई भी गरम दवायू का सेव नहीं करना चाहते हैं, और हर एक रोग को जड़ से खत्म करना चाहते हैं, तो फोन उठाना है, नमबर्स पर कॉल करना है, जो आपके सामने लगतार दिखाये जा रही हैं, लाइव हकीम सहब से आप लोग बात कर सकते हैं, उनके साथ जुर सकते हैं, आईए बात कर लेते है नेक्स्ट कॉलर से जी नमस्कार, स्पागत है आपका हालो आदा मैं जी बताएए, नाम बताएए, कहां से बात कर रहे हैं मैं इस दोष की श्मीट जो हुए हाजी, बताएए, सवाल कीजिए मुझे हैकीम सार बात करनी दी जी मैं सुन रहा हूं बताइए फर्माइए असलाम आलेकों है कीम सब्साइब वाले इसलाम हकीम सब्साइब मैं आपका बहुत बड़ा पैन हूं अल्ला का शुकर है और आपकी दूआउं से आपके नुक से जाप बहुत अच्छे लगते हैं मेरी दो प्रावल्लम है हाथ की प्रावल्लम है जब मैं किसी बात करूं तो मेरा गला खुब सूप जाता है और मेरी हाथ देश हो जाता है और दूसरी प्रावल्म है मेरी सेल नहीं बन पा रहा है सर कमजोर सेल चीक अमर बता दीजा अगर आप हैं तो मेरी उम्मर 21 साल है सर कितनी 21 साल ठीक अच्छा देखिए आवला धनिया सौफ मेथी आवला धनिया सौफ मेथी और लीजिये आप सौट ये सब सौटो गिराम और गौन मौरिंगा 100 गिराम इसको खुब बारिक पॉडर बनाएं और 3 गिराम सुबा 3 गिराम शाम यानि एक छोटा चाय का चम्मच थोड़ा ज्यादा या थोड़ा कम हो जाए तो कोई बात नहीं ये आप नस्का इस्तमाल करना शुरू करें आपकी दोनों परिशानियां ठीक होना मुम्किन है नेक्स्ट कॉलर है हरियाना से नीलम हुमारे साथ स्वागत है नीलम जी आपका नमस्कार जी नमस्कार हमें चिम जी से बात करनी है जी जी फरमाईए क्या से बात है नीलम जी हाँ किम जी मुझे पेट में दड़ रहता है और वहारा रहता है जायत बनती है और बजन जेट भी ज़्यादा बढ़ता जारा है मेरी उमर्टी चुरस है और कुनी बवासिर भी है पेरों में बहुत ज़्यादा दड़ रहता है सिर में भी दड़ रहता है बहुत खेर लखी अपना और यह बवासिर से भी बहुत कमजोरी आ जाती है खुन जाने से और मैं आपको एक नस्का बताना जा रहा हूँ अलसी लीजे पांच सो ग्राम अलसी पांच सो ग्राम इसे भून लीजे इतना भूनिये कि बहुत ज़्यादा ना हो बहुत कम भी ना हो बहुत ज़्यादा भी दर्मियानी तोर पर इसको भून लीजे और इसको पॉडर बना लीजे और इसमें सो ग्राम गौन मौरिंगा मिला कर इसका पॉडर बनाई है और तीन-तीन गिराम सुभा शाम खाने से पहले भी खा सकते हैं बाद में भी खा सकते हैं दो वक्त इसे इस्तमाल करें तो आपकी ये तकलीफ में ठीक होना मुम्किन है चले इसके साथ नेक्स्ट कॉलर हैं हरियाना से राजेश हमारे साथ सबागत है राजेश आपका बताईए अलर्जी है अलर्जी है पीट पे बहुत दाने निकलते हैं अच्छा दिखिए जो नमक है जो सोडा है आपके किचन में ये जरा सा एक दो चुटकी पानी में मिला के और कोटन के जरीए उस जगा पर लगा लिया करें जहां पर दाने निकलते हैं और ये सोडा आदा चुटकी रोजाना पानी मिला कर पीना भी है एक बार अगर आप ये अमल करते हैं तो आपकी परिशानी ठीक होना मुमकिन है अगली कॉलर है मनीश्वा लखनाओ से हमारे साथ स्वागत है आपका जी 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 बताइए सवाल कीजिए जी डाक्टर साथ नमस्ते जी आदा बताइए मनीश्वा जी जी हमारे लड़के लड़का है बाई साल का तो कैसे ठीक होगा क्या होगा चीक है बहुत आसानी से ठीक होना इसका मुमकिन है कैपसूल पी केर कैपसूल पी केर दिन में दो बार दीजे लेवू पानी के साथ और किड्नी में कितनी भी बड़ी पत्री हो रेजा रेजा करके रेथा बनके निकल जाती है तोड़ा सबर रखें और आप उन्हें पानी खूब पिलाएं पानी कम असकम तीन लीटर पानी रोज पीएं और जब भी पीएं तीन गिलास पानी पीएं ताके वो फोर्स से पत्री निकल सके ये नस्खा उस पत्री को जाके तोड़ देता है और फोर्स से जब पिशाब आता है तो उसको वो निकल जाती पिशाब के दरी घबराईएं नहीं आप सीधी लेडी है तो इसलिए मैंने आपको घरे लिन उसका भी ने बताए कि आप जंजट मेना पड़ जाएं मैंने दवा बता दिया आपको